नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ खुशबू। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। आईएएस के ट्रांसफर को लेकर मोदी सरकार ने ममता के सारे झूठ बेनकाब किए। बंगाल में हिंसा के बाद वैक्सीन घोटाले से बेहाल हुए लोग। असम में डॉक्टर की mob lynching वाले वीडियो ने देश को हिलाया। 24 घंटे के अंदर पकड़े गए सभी आरोपी, शांति दूत। Sushant singh rajput case में NCB ने Mumbai के अलग-अलग इलाकों में मारे ताबड़तोड़ छापे, एक ड्रग peddler गिरफ्तार। देश की बदनामी के बाद कांग्रेस ने उड़ाया मौत का मजाक। कमलनाथ बोले, मृतक नहीं बताया, नकली रेमडेसिविर से हुई मौत। और WHO में फिर एक्टिव हुआ चीनी गिरोह, Corona को लेकर भारत को बदनाम करने की साजिश, Indian variant को बताया खतरनाक। सबसे पहले बात ममता के बेनकाब होते झूठ और भ्रष्टाचार की। जी हां, एक तरफ ममता संविधान को ताक पर रखकर अपना राज चला रही हैं, दूसरी तरफ Corona से बेहाल बंगाल में वैक्सीनेशन को लेकर भयंकर भ्रष्टाचार चल रहा है। आईएएस के ट्रांसफर को लेकर ममता ने जो प्रपंच रचा, अब मोदी सरकार की एक चिट्ठी ने उन सभी प्रपंचों को बेनकाब कर दिया है। इस बीच बंगाल में विपक्ष के नेता शुभेंदु अधिकारी ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री को राज्य में वैक्सीनेशन को लेकर चल रहे बड़े गड़बड़ झाले के बारे में बताया है। डॉक्टर साहब, ममता झूठ बोल रही हैं, ममता संविधान का मजाक उड़ा रही हैं, ऐसे में उन्हें किस तरीके से सबक सिखाया जाएगा?
कोई सबक सिखाने का कोई तरीका ही नहीं है। आप राजनीति करेंगे, राजनीति की जवाब राजनीति होगी।
जी।
जो बंगाल में हो रहा है वो बंगाल तो अंधकार युग में घुस गया है। किसी भी देश में, देश के किसी भी राज्य में अगर एक लाख लोग पलायन कर गए हों डर के मारे कि हमें सत्तारूढ़ दल के गुंडे मेरी पिटाई करेंगे, मेरे घर में महिलाओं के साथ बलात्कार करेंगे, उस राज्य के बारे में क्या बोलना, उस मुख्यमंत्री के बारे में क्या बोलना।
जी।
आप तो कीचड़ में जितना पत्थर मारिएगा वो वापस आपको छींटा पड़ेगा। लेकिन केंद्र सरकार को तो कुछ न कुछ करना पड़ेगा। आज खबर आई, जैसे आपने बताया कि शुभेंदु अधिकारी बता रहे हैं, ये शुभेंदु अधिकारी नहीं बता रहे, बंगाल में सारे लोग इस बात को जान रहे हैं कि वहां वैक्सीन की कालाबाजारी शुरू हो चुकी, वहां अजीबो गरीब स्थिति है।
पुलिस वहां पे पॉलिटिकल पार्टी के एजेंट की तरह काम करती है, अधिकारी वहां पे कठपुतली बना हुआ है, आईएएस लॉबी जो है वो मूक दर्शक बना हुआ है और आईपीएस वो सिर्फ और सिर्फ MamataBanerjee के हुक्म की गुलामी कर रहे हैं। ऐसे में बंगाल के बारे में कुछ कमेंट करने की आवश्यकता ही नहीं है। झूठ पे झूठ वो बोलती है और वहां कोई बताने वाला नहीं, मीडिया तो वहां पे डरी हुई है। देखिए, महिलाओं के साथ, हिंदू महिलाओं के साथ बलात्कार हो रहा है वहां पे, लोग घर छोड़ के भागे हुए हैं। महिला आयोग और पता नहीं कितने कितने लोग जाकर के आ चुके, सब लोगों ने रिपोर्ट दे दी कि जहां मुस्लिम भीड़ ये कह के बच्चियों का रेप करती है कि भाई हमारी सरकार आ गई है, ये हिंदू लड़की अभी सिखाएंगे। एक मीडिया इस पे स्टोरी नहीं करेगा। इस तमाम ये जो तथाकथित गोदी मीडिया जिसको कहते हैं, राष्ट्रवादी मीडिया वाले कहां किस भांग के नशे में सोए हुए हैं? बंगाल से स्टोरी नहीं आएगी, लेफ्ट लिबरल कमाल से तो कोई उम्मीद ही नहीं है। ये तो दलाल किस्म के लोग हैं, इनको तो सिर्फ पॉलिटिकल एजेंडा चाहिए होता तभी वो मुद्दे को उठाते हैं। लेकिन ये तथाकथित हिंदूवादी है भाई, पालगढ़ के मसले पे लड़ने वाले, ये अर्नब गोस्वामी किस बिल के अंदर घुसा हुआ है? ये कहां है जी टीवी, कहां है बाकी तमाम टेलीविजन चैनल? बंगाल के ऊपर इन लोगों ने पट्टी बांध दी है। बंगाल में जो हो रहा है वो महापाप है। ये एक वैसा वायरस है कि अगर मोदी सरकार ने इसे यहीं पे बंगाल के अंदर नहीं कुचला, ये इस देश का बंटवारा हो जाएगा।
जी, अब बात करेंगे असम में शांति दूत गैंग के खूनी खेल की। आज एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें एक junior doctor को कुछ लोग बेतहाशा पीटते हुए नजर आए। वो डॉक्टर रहम की भीख मांगता रहा और लोग उसे पीटते रहे। वीडियो को लेकर असम के डॉक्टर्स ने जब इंसाफ की मांग की तो पता चला कि मुस्लिम समुदाय के कुछ लोग इस डॉक्टर को ऐसे पीट रहे थे जैसे mob lynching हो रही हो। मामला मुख्यमंत्री तक पहुंचा, पड़ताल हुई और फिर सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया। डॉक्टर साहब, आज की तारीख में जिन डॉक्टर्स को भगवान बताया जा रहा है और उनके साथ इस तरह की हरकत हो रही है।
देखिए, ये बंगाल का वायरस है जो अलग-अलग राज्यों में जो निकटवर्ती इलाका है वहां फैल रहा है।
जी।
बंगाल में टीएमसी के कार्यकर्ता नहीं, मुस्लिम मॉब वहां पे ये हिंसा भड़का रही है। आपने देखा बंगाल से सटे हुए बिहार के अंदर एक दलित बस्ती को जला के खाक कर दिया गया, भगा दिया गया सबको।
जी।
वही अब बंगाल के दूसरी साइड जो असम सटा हुआ इलाका है वहां ये बीमारी गई है। एक व्यक्ति जो बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन में घर से लाया जाता है, हॉस्पिटल लाकर के उसको रखा जाता है, डॉक्टर के मुताबिक उसकी मौत पहले हो चुकी, और भीड़ घुसती है और आप पीटना चालू कर देते हैं। घसीट के डॉक्टर को आप बाहर लेके चले जाते हैं और उसकी पिटाई चालू कर देते हैं। वो तो वहां पे himant biswa sarma ने इस वीडियो को इमीडिएटली एक्नॉलेज किया और कहा कि बिल्कुल कम, बिल्कुल कम से कम समय में ये सभी जो 24 नाम से जो जिनके खिलाफ शिकायत है उसको गिरफ्तार किया जाए। मैं आपको बता देता हूं, अगर यही घटना जो रोज हो रही है बंगाल के अंदर, यही घटना MamataBanerjee के बंगाल में हुई होती और ये पता चलता कि एक मुस्लिम मॉब ने एक डॉक्टर को पीट पीट के खत्म कर दिया, ये वहां की जो पुलिस है बंगाल की, वो इस डॉक्टर के ऊपर ही केस दर्ज कर दी होती। तो ये एक वायरस ये फैल रहा है बंगाल से अलग-अलग जगहों पे।
जी
ये अभी शुरुआत है, मेरी इस बात को मान के आप चलिए, अगले 6 महीने के अंदर में आप इस तरह की घटनाएं देश के अलग-अलग कोने से सुनेंगी और आप कुछ नहीं कर पाएंगे।
जी अगली खबर Sushant singh rajput case की। NCB की टीम ने इस मामले में Mumbai के अलग-अलग इलाकों में कई छापे मारे और एक ड्रग peddler को गिरफ्तार भी किया। आपको बता दें कि सिद्धार्थ पिठानी की गिरफ्तारी और सुशांत के कुक से पूछताछ के बाद NCB को कई बड़े सुराग हाथ लगे हैं और सूत्रों की माने तो अब इनके जरिए बॉलीवुड के ड्रग्स गैंग और उनके पॉलिटिकल कनेक्शन की जांच की तैयारी चल रही है। डॉक्टर साहब, सुशांत की मौत की मिस्ट्री काफी ज्यादा खतरनाक लगती है, ऐसा लगता है कि कोई बहुत बड़ी साजिश है इसके खिलाफ।
देखिए, ये जो आज गिरफ्तारी हुई है, उस गिरफ्तारी का कनेक्शन सीधे-सीधे अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम से है। वो कैसे है, क्योंकि ये बताया जा रहा है, इस तरह की खबरें आ रही है कि ये जो पकड़ा गया है उसका रिश्ता कोई परवेज खान से है और उसका अंडरवर्ल्ड कनेक्शन है। इस तरह की बातें सामने आ रही हैं। अब फिल्मों का रिश्ता अंडरवर्ल्ड से है, ये कोई छुपी हुई बात नहीं है। ड्रग का रिश्ता अंडरवर्ल्ड से है, drug peddlers, underworld, film, underworld, ये कोई सर्कल कंप्लीट होता नजर आ रहा है क्या? क्योंकि इस, इस तरह की बातें पहले भी कई रिस्पॉन्सिबल लोग बोल चुके हैं। सुब्रमण्यम स्वामी सबसे पहले मौत के बाद उन्होंने कहा था कि ये जो Sushant singh rajput की जो मौत हुई इसमें अंडरवर्ल्ड का हाथ है, ड्रग पेडलर्स का हाथ है। तो ये सारी चीजें जो हो रही है और ये जो गिरफ्तारियां और गिरफ्तारियों के बाद जो है ये जो एक्शन लिया जा रहा है, इससे तो साफ-साफ एक हिंट तो जरूर मिलता है कि कोई गहरी बड़ी साजिश Sushant singh rajput के घर से वो बनाई गई, जिसमें सारा डाटा उठा लिया गया।
NCB को यह पता करना है कि भाई वहां ये जो चार पांच लोग जो Sushant singh rajpoot के घर में रहते थे, चाहे वो सिद्धार्थ पिठानी हो, चाहे रिया चक्रवर्ती हो, चाहे सौविक हो, या फिर बहुत सारे दीपेश और ये वो तीन चार लोग जो हैं उसके नौकर, क्या ये लोग एक ड्रग कार्टेल की तरह उसके घर का इस्तेमाल कर रहे थे? वो क्या, क्या वो ड्रग बांटने का कोई अड्डा बना हुआ था? और यही गुत्थी सुलझते ही ये जो सारा जो ड्रग माफिया है बॉलीवुड का, उसका भी कच्चा चिट्ठा खुल जाएगा।
जी, अगली खबर कांग्रेस नेताओं के नए कांड की। Corona में देश को बदनाम करने के बाद अब कांग्रेसी नेता लोगों की मौत का मजाक भी उड़ाने में लगे हैं। सोनिया राहुल के सबसे चहेते नेताओं में से एक कमलनाथ की प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक वीडियो viral हो रहा है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कमलनाथ ये कहते हुए सुने जा रहे हैं कि मृतक ने उन्हें खुद ये बताया कि उनकी मौत कैसे हुई। डॉक्टर साहब को इतना लापरवाह आखिर कैसे हो सकता है?
देखिए, कमलनाथ वो शख्स है जो शायद राहुल गांधी अगर अध्यक्ष नहीं बनते हैं तो उनका सबसे पहला नाम होगा। वो कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष बनने वाले एक उम्मीदवार हैं। राहुल गांधी अगर नहीं बनते हैं तो उनका बनना ऑलमोस्ट तय है, क्योंकि गहलोत साहब ने मना कर दिया है। अब वो कह रहे हैं कि मृतक ने ये उनसे कहा कि मेरी मौत जो हुई है वो नकली रेमडेसिविर दवाई खाने से हुई है। अब बोलते बोलते उनको ध्यान नहीं रहा होगा। कोई मरा हुआ व्यक्ति कैसे कह सकता है कि उसकी मौत किस वजह से हुई है? और वो भी मौत के बाद वो मिलने के लिए उसके घर गए थे। वो पूरा एक्सप्लेन कर रहे हैं कि मैं घर गया था तो वहां पे जो है उन्होंने बताया। अब स्लिप ऑफ टंग भी हो सकता है, लेकिन ये मानसिकता है कांग्रेस पार्टी की इस समय। विपक्ष, ये जो लेफ्ट लिबरल कबाल, ये जैसे जैसे ये जो Corona की गिनती कम होती चली जा रही है, सेकेंड वेव के ऊपर एक कंट्रोल दिख रहा है, हर जगह हम Corona को सेकेंड वेव में हराने में कामयाब नजर आ रहे हैं, इनकी छटपटाहट बढ़ रही है कि अगर भाई लोगों की लाशें नहीं बिछी, देखिए कितना पंद्रह दिन पहले, बीस दिन पहले ये कितना मजा ले रहे थे, वहां लाशें हैं, वहां लाशें हैं, इनके चट्टे बट्टे पैसे खा करके वो फर्जी तस्वीर पुरानी 2014 2012, भाई जागरण अखबार के पुरानी तस्वीरों को उसके फोटोग्राफर से लेकर के आप न्यूयॉर्क में छपवा रहे हो। पर तमाशा इन लोगों ने किया, क्यों? क्योंकि इनकी स्ट्रेटजी यही थी कि कोई लेना देना नहीं है, लोग मरते हैं मरने दो। ये गांधी परिवार और ये कांग्रेस पार्टी के इन चट्टे बट्टों को, इनको लोगों की मौत से कोई हमदर्दी थोड़ी है। टूल किट में किस तरह से ये बता रहे थे कि सिर्फ उसी को मदद पहुंचाना जो कांग्रेस पार्टी को टैग कर रहा हो।
अब इस मानसिकता के साथ ये लोग, तो इनका मेन एजेंडा यही है कि इस देश के अंदर में हाय तौबा मचे, कोहराम मच जाए, जिससे ऐसा दिखने लग जाए कि ये मोदी सरकार फेल हो रही है। यही कमलनाथ पिछली बार पकड़े गए थे, अपने कार्यकर्ताओं को बता दो कि भाई, बता रहे थे कि भाई आग लगा दो, इस बार आग लगाना है। भाई देश में आग लगा करके राजनीति करने की ये कांग्रेस पार्टी, राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा की ये कौन सी रणनीति है, ये समझ में नहीं आ रहा।
जी, आखिरी खबर है WHO में चीनी गैंग की। Corona को लेकर चीन की करतूत किसी से छिपी नहीं है, पर अब चीन के एजेंट WHO में उसे बचाने और भारत को बदनाम करने में लगे हुए हैं। दो दिन पहले Indian variant को नाम देने के बाद अब WHO उसे अब सबसे ज्यादा खतरनाक बताने में भी लगा हुआ है। डॉक्टर साहब, चीनी साजिश या ये फिर Corona पर नया ड्रामा है?
देखिए, चीन कितनी भी साजिश कर ले, लेकिन उसके गर्दन पर जो तलवार लटक रही है ना, उससे वो बच नहीं सकता। WHO के बारे में आपने बात की, WHO का चीफ तो खुद एक वामपंथी है। आप गूगल कीजिए, आपको पूरा उसका इतिहास मिल जाएगा। चाइनीज पूरा जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उसमें अपने लोगों को बिठाने में कामयाब रहा है। चीन तो अमेरिका के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज को फंड करके अपने हिसाब से कानून बनवाने में कामयाब हो जाता है। चीन तो वो देश है कि हिंदुस्तान में पॉलिटिकल पार्टीज, एनजीओज और अलग-अलग ये जो लेफ्ट लिबरल कबाल पत्रकारों को पैसे दे करके उनको ब्राइब करके वो अपने हिसाब से अपना एजेंडा चलवा लेता है। तो चीन की तो ये रणनीति रही है कि भाई आप दूसरे देशों के रिसोर्सेस वहां पे बिकने वाले लोगों, वहां के दलालों, वहां के विभीषणों, वहां के मीर जाफरों को आइडेंटिफाई करो और उनसे ये सारा कुछ करवाओ। लेकिन दुनिया वहीं पे खत्म नहीं होती। मैं आपको बता दूं कि जो चीन के ऊपर इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा है, कई सारी एजेंसियां, कई सारे साइंटिस्ट, कई सारे लोग इस चीज के ऊपर तहकीकात कर रहे हैं कि ये जो Corona का वायरस आया तो वुहान के लैब में ये कब और क्यों कैसे बनाया गया। इसमें अब कोई डाउट ही नहीं है कि ये जो Corona का वायरस है वो चीन ने एक बायोलॉजिकल वेपन की तरह इसे इस्तेमाल किया। अब शक के घेरे में डब्ल्यूटीओ भी आ गया है कि वो चाइना को बचाने के लिए क्या-क्या इन्होंने कार्रवाई की और किस तरीके से चीन के एजेंट की तरह WHO ने काम किया।
Corona के जो तहकीकात हो रहे हैं उसमें तो चीन फंसा हुआ है ही, लेकिन अब पूरी दुनिया की निगाह वो WHO के ऊपर भी है, क्योंकि WHO ने भी चीन को बचाने में बहुत अहम भूमिका निभाई है और इसका भी पूरा पोल पट्टी खुलना भी बाकी है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो खबरों का पंचनामा में आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा वीडियो कैसे लगा, आप हमें अपनी राय दे सकते हैं। इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।